आज हम लोग एक बहुत ही गंभीर और संबेदन सील विसापे या प्रेसवारता कर रहे हैं। आप में से बहुत सारे साथियों को या जानकारी मिली होगी कि रूश में 20 नौजवानों को भारतिय नौजवानों को बंधक बना करके रखा गया है। बंधक क्यों बना करके रखा गया है क्योंकि हमारे देश में युवाओं के लिए मिर्त काल चल रहा है। देश में तो नौजवानों के लिए मिर्त काल चली रहा था। जिन नौजवानों को रोजगार नहीं मिल रहा है, अब विदेशों में भी भारतिय नौजवानों के लिए मिर्त काल शुरू हो गया है। रोजगार के बरे बरे दाबे किये गए, सरकार ने कहा कि हम हर साल दो करोड नौकरी देंगे, अगर हर साल देश में दो करोड नौकरी दी जाती, तो साइध ये इस्थिती पैदा नहीं होती, आप जानते हैं कि रूस के पास पर्मानेंट आर्मी नहीं है, ठेके पर आर्मी है हमारे देश में भी ठेके पर अगनी पत्योजना लाई गई है ठेके पर जवानों को बहाल किया जाएगा और वहाँ पर जबर्दस्ती भारतिय नौजवानों को एक तरीके से बंधग बना करके रखा गया है उसमें से सिविलियन वर्क में गुजरात का एक नौजवान नोट किजिएगा गुजरात मॉडल गुजरात का एक नौजवान उसकी दुखत मौत हो गई है और इस संबेदन सील विशय पर चारो तरफ चुप्पी है होता है ना कि मोबाइल में एक वाइवरेशन मोड होता है और एक साइलेंट मोड होता है तो जब परचार की बात आती है फोटो आपका बात आता है तो परचार मंतरी सक्रिय हो जाते हैं Vibration Mode Own हो जाता है. और देश से जुरा हुआ कोई विसय हो, नौजवान से जुरा हुआ कोई विसय हो, तो Silent Mode पे चले जाते हैं. यह कितनी गंभीर विसय है, कि देश में, अगर देश के नौजवान अपने देश के लिए सहादत दे रहे हैं जान दे रहे हैं तो यह बात समझ में आती है कि यह देश भक्ती है राश्ट के लिए जो है आप अपनी जान दे रहे हैं दूसरे देश की लड़ाई में, दूसरे देश के वार में भारतिय नौजवानों को क्यों जाना पर रहा है। इसका एक सिधा संबंद ये है कि हमारे देश में जो नौजवानों के भबिस्थ के साथ खिलवार किया जा रहा है, जिस तरह से बेरोजगारी का दन्स उनको जहलना पर रहा है। और आप सब जानते हैं कि पिछले 10 साल में बेरोजगारी दर लगभग दोगुनी हो गई है। 45 साल में देश के इतिहास में इतनी बेरोजगारी कभी नहीं थी। लाखों पद केंद्रिया विभागों में खाली हैं और सरकारी जो छेतर हैं, राज सरकार के अधिन जो आते हैं, उसकी तो हालत आप सब देखी रहे हैं कि क्या हो रहा है। जब हमारी भारत जोरो न्याय यात्रा उत्रप्रदेश से गुजर रही थी, तो इलहा विश्विद्याला का एक नौजवान आया और कहा भहिया, जितना इस देश में लव लेटर लीक नहीं होता है, उससे जादा उत्रप्रदेश में क्वेश्चन पेपर लीक हो जाता मतलब नौजवानों की स्थिती ये है कि एक तरफ या तो भरती नहीं की जाती है, भरती की परकिरिया शुरू होती है तो प्रसन पत्र लीक हो जाता है, और पूरी की परकिरिया जो है वो न्यालय के अधिन चली जाती है, और आप भरती की परकिरिया और उसमें होने वाले तो अलग बात है अभी आज आप लोगों ने देखा होगा कि उत्तर प्रदेश में बोर्ड के पेपर भी लीख हो गए हैं ये जो देश के नौजवानों के साथ इतना बरा आत्याचार हो रहा है और मैं आप सब लोगों से एक आकरा साजा करना चाहता हूँ अभी से कुछ मही ने पहले ही एक घंटे से कम समय में एक नौजवान आत्महत्या कर रहे थे देश में अभी का आकरा ये है कि एक घंटे से कम समय में दो नौजवान आत्महत्या कर रहे हैं मतलब देश में रोजगार नहीं मिलेगा तो देश में आत्महत्या करने की स्थिती है और रोजगार पाने के उद्देश से वार जोन में जा करके युद्ध छेतर में दूसरे देश की सेना में जबर्दस्ती जो है बंधक मना करके नौकरी करवाने की स्थिति पैदा की गई है और आप सब लोगों ने ये न्यूज भी साइद देखा होगा अखवार के किसी कोने में आखरी पि में हैं अलग-अलग राज्यों में और जो हमारे देश के नौजवान हैं उनको एक तरीके से उनकी मजबूरी का फाइदा उठा करके और एक कहावत आप लोगों ने सुना होगा मरता क्या ना करता बहला फुसला करके सपने दिखा करके कि बिदेश में आपको नौकरी मिल रही है देश के नौजवानों के साथ उनके भबिस्ट के साथ खिलवार किया जा रहा है और इसी करी में मैं एक बात और आपको जोड़ दूँँ अपने बच्चों को उनके भबिस्ट को बहतर बनाने के लिए सपना देखने वाले जो मावाप हैं पेट काट करके अपने ब में मार दिया गया है भारतिय नौजवान को कभी अस्ट्रेलिया में मार दिया गया है कभी यूरोप के किसी कोने में मार दिया गया है और इन सब के बीच दावा क्या किया जाता है बिस गुरू का बिस गुरू नहीं है गुरू आप पक्का से न बिस गुरू हैं और आप इस पर देश के नौजवानों के भविस में जहडगोल रहे हैं और जिस तरह से देश में और बिदेश में भारतिय नोजवानों की जान ली जा रही है यह अपने आप में बहुत दुखत चिन्ता जनक और संबेंदन्सील बात है। इसलिए हमारा यह कहना है कि देश में तो नौजवानों के लिए मिर्त काल चली रहा था अब विदेश में भी भारतिय नौजवानों के लिए मिर्त काल चल रहा है इसी विशा पे आप सबसे बातचीत के लिए हम साथ ही यहां उपस्तित हुए हैं आप सब लोगों ने धायर पुटवक अपनी बात सुनी बहुत- उसका हम यथा संभव उत्तर देने का प्रियास करेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद। करने के लिए क्यों जाता है जब आपको अपने घर बार में रोजगार नहीं मिलता है जैसे मैं बिहार से हूं सर हम लोगों को पढ़ने के लिए इलाज कराने के लिए हनीमून मनाने के लिए काम करने के लिए हर चीज के लिए बाहर जाना पड़ता है क्यों क्योंकि हमारे तो पहला मसला यह है कि अपने देश में इस देश के नौजवानों के लिए रोजगार नहीं है यह सबसे प्रमुख बात है दूसरा फिर मरता क्या ना करता जो काम मिल जाए सर यहीं हमारी इनवस्टी के पीछे जो है बहुत सारी एमबेसी है लोग जो है रात को दो बज़े से लाइन लगाते हैं बीजा लगवाने के लिए दो बज़े से सारे आठ लाख लोगों ने जो है इंडियन पासपोर्ट छोड़ दिया है कहते हैं कि जो है बिश में डंका बज रहा है सारे आठ लाख लोगों ने जो है इंडियन पासपोर्ट छोड़ दिया है फिर जहां जो काम मिल जाए और ठेके पे बाहर में आर्मी में भरती की जाती है हमारे देश में नहीं की जाती थी अब की जाएगी अभी इसकी शुरुवात हो गई है तो की ही जाती है इसराइल का मामला अलग है इसराइल में आर्मी में नहीं दूसरे काम के लिए, डिफेंस से रिलेटेट नहीं, बलकि और दूसरे सिविलियन काम के लिए भारतिय नौजवानों को, अलग-अलग कंपनियां जो है, देश के अलग-अलग शहरों में शक्रिया हैं, किसी ना किसी कोने में जो है, तुरंत आईए मिंटों में भीजा पाई ये के विज्यापन के साथ दुकान खुले हुए हैं, और भारतिय नौजवान उसमें किसी तरीके से, चाहते हैं कि हमको बिदेश में कोई अवसर मिल नहीं रहा है, तो बिदेश में कोई अवसर मिल जाए, वो उसके तहज बाहर चले जाते हैं, और वहां जाकर के जब उनक देखिए अब इस बात का जवाब एक्चुली हमारे सीनियर जैसंकर जी देते विदेश मंत्री वो हैं कि किस विजा पे ये लोग गये हैं सरकार का इस पर क्या स्टेट्मेंट है हम तो जो है इस देश का जिम्मेदार विपक्ष होने के नाते सरकार से यही सवाल कर रहे हैं कि भारत का कोई भी नागरिक दुनिया के किसी हिस्से में अगर मुश्किल में है तो उसको उस मुश्किल से निकालना सरकार की जिम्मेवारी है और हम आपको याद दिला दें, यही परचार भी तो किया गया था, मुझे याद है, आप लोगों को भी याद होगा, उत्राखंड में तराशदी हुई थी, और जो है, मोदी जी के लिए बड़ा-बड़ा परचार हुआ था, हर अखवार के प्रिष्ट पे छपा था, कि खु से नहीं गये थे, मतलब हेलिकॉप्टर लेके गये हैं, और गुजरातियों को निकाल करके ला रहे हैं, दुनिया के किसी कोने में कोई गुजराती को कुछ हाय हो जाये, तो मुझे जी परसनली जो है, उसकी मदद करते हैं, तो हम बस उनको याद दिला रहे हैं, कि आपका यगुण कहा है, हम देखना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि देश के बाहर, जो भारतियों नौजवानों के साथ, देश के अंदर जो परिस्थिती है, जिसके चलते उनको विदेश जाना पर रहा है, तो उनके साथ अगर कुछ बुरा हो रहा है, तो सरकार इसकी जिम्मेवारी ले करके गए हैं यह तो सरकार बताएगी हम कैसे बता सकते हैं हम तो विदेश मंत्री हैं नहीं सरकार की तरफ से कल आंखड़ा भी यह सामने आया कि जीडीपी ग्रोध जो है वो 8.4 फीज दी हो गई है क्या कहीं गया सारहे 700 लोग जो है वो धन्ना सेट हो गए है और वो खर्वों में उनकी कमाई हो गई है और किसान ने आत्मत्या कर लिया है सारहे 12,000 इसको कैसे देखते हैं जीडीपी ग्रोध हो रहा है अच्छी बात है विकास दर बढ़ रहा है बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर बेरोजगारी दर बढ़ रहा है तो चिंता की बात है महिलाओं के उपर होने वाले अपराध अगर बढ़ रहे है तो चिंता की बात है मजदूरों को अगर बच्चा को पढ़ाना है, कहीं एडमिशन लेना है, तो PF का पैशा निकालने के लिए जा रहे हैं, तो पैशा नहीं निकल रहा है, तो हम कह रहे हैं कि जो अच्छी चीज है, वो अच्छी चीज है, GDP बढ़ गया, बहुत बढ़िया बात है, मैं हम बार-बार यही सवाल एकॉनमी हो गई, सांदार, शुन्दर, लेकिन 5 करोड की ट्रिलियन, 5 करोड, 5 ट्रिलियन की एकॉनमी हो गई, तो ये 80 करोड लोग कौन है जो 5 किलो अनाज लेने के लिए खड़े हैं, तो धान कहां जा रहा है, किसके पास जा रहा है, आंकरा उठा करके देखिये, GDP तो बढ करीद रहा है, तो ये GDP ग्रोथ किसका है, वो देखने की बात है न, और इसमें कोई ये कोई अंतर विरोधी बात तो है नहीं, ये तो और अच्छी बात है, तब तो सरकार अब ये बहाना नहीं लगाएगी कि हमारे पास पैसा नहीं है, तब तो हम कह सकते हैं न, कि GDP में जो है, एजुकेशन के उपर कटोती की गई है, तो पैसा अगर पैदा हो रहा है एकॉनमी में, तो जा किसके पास रहा है, ये बेरोजगारी क्यों बढ़ रही है, किसानों की आमदनी क्यों नहीं दुगनी हो रही है, MSP क्यों नहीं मिल रहा है, और आप सब पतरकार थी है, एक बात याद दिला दू, लाडली का कितना परचार किये थे लाडला ने, लाडली कहा है, लाडली में पैसा मिलना बंध हो गया है, MSP पर जो वादे किये गए थे, वो वादा तो छोड़ दीजिए, गुजरात के मुख मंतरी थे मोदी जी, तो प्रधान मंतरी मनमो कर दे रहे हैं, उसको कानूनी दर्जा क्यों नहीं दे रहे हैं, इसलिए जो है किसान आंदोलन कर रहे हैं, नौजवानों की हालत देख लिजिए, कि देश के किसी ना किसी कोने में भरती समय से हो, एकजाम टाइम पे लिया जाए, प्रस्न पत्र लीक ना हो, देश के किसी किसी कोने में जो है नौजबान और विद्यार्थी आंदोलन कर रहे होते हैं। GDP पढ़ा है बहुत बढ़िया लेकिन बेरोजगारी नहीं बढ़नी चाहिए। ग्री मंत्री है तो law and order है यह तो कहीं भी हिंसा क्यों हो कि हिंसा होने की जुरत क्या है। प्रकारेंड किसी को भी आपको मालूम है बीजेपी ने आज किसको उरिशा में जोइन कराया है। एक बीजेडी का MLA जो भाजपा कारकरताओं के उपर गारी चढ़ा दिया। एक तो मुझे नहीं मालूम कि आजकल के नेताओं को गारी चढ़ाने का क्या सौक है। वो टेनी जी का बेटा किसानों पे गारी चढ़ा दिया था। तो यह बीजेडी का जो नेता है वो बीजेपी के कारकरताओं पे। और प्रदान मंत्री जी चुनावी सभाओं में जाकर के कहते हैं एक भाजपा कारकरताओं की पार्टी है। उनके कारकरता के उपर जो गारी चढ़ा दिया उसको जौइन करा लिया है। क्यूं? 400 पार को लेकर के इतना कॉन्फिडेंट होते हैं तो किसी भी अस्तर पे जाकर के समझोता करते हैं। अभी आपने देखा कि बिहार में जो है नितीस कुमार को लेकर के क्या क्या बोलते थे और अभी जो है सब एकदम सब बढ़िया एकदम स्वीट स्वीट सा हो गया है। तो मुझे नहीं लगता है यह दावे हैं सुनते हैं हम भी आप भी सुनिए। पहली लिस्ट की तयारी है आप लोग विपक्ष में हैं आपकी CEC कब होगी इसको लेकि कोई क्लारिटी नहीं है अलाइंस TMC के साथ वेस्ट बेंगॉल में होगा नहीं होगा इस पर इभी सच्छा बना हुगा है। कितनी चिंता करते हैं आप हमारी। बहुत बहुत अच्छा लगा आप लोग कितना चिंती थे हम लोगों के लिए बहुत अच्छा लगा बहुत धन्यवाद। हम यह प्रेस कॉनफरेंस एक बहुत ही गंभीर और संबेदन सील विसय पे है चुनाव सीट नंबर के लिए प्रेस कॉनफरेंस नहीं रखा गया है नंबर मैंने आपको बताया 20 बारतिय लोग रूस में फसे हुए हैं बंधक बनाये हुए हैं वे 400 छोड़ करके 20 नंबर याद रखिए इसलिए नहीं जवाब दे रहा हूं ऐसा नहीं है कि हमको जवाब नहीं देने आता है जवाब दे सकते हैं लिए विसय कुछ और है ठीक है कनहिया जी यह बताएए कि आपने का कि अमेरिका में भारतिय चातरों का मडर भी हुआ है संदिक्त परिस्थितियों में मौ हुआ है इसके पीछे विपक्ष किनाते आप कोई साजिस देख रहे हैं फाउल प्ले देख रहे हैं दूसरा सवाल है कि मोदी आपके छेतर में जा रहे हैं कल आप पिछले बार वहां से लोकसभा का चुनाओ लड़े थे इस बार कॉंग्रेस की टिकट पर बेगुस सराय से लड़ेंगे अब ये विशे अभी आज का नहीं है प्रिसवारता का पहला सवाल जो आपने पूछा है कि भारतिये नौजवानों और विद्यार्थियों के साथ आए दिन कोई ना कोई घटनाएं होती रहती है मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि साजिस है लेकिन एक चिंता जनक और गंभीर परिस्थिती जो जरूर है मान लिजीए कि मैं बार बार कहता हूँ कि देश के भीतर की समस्या को बाहर जो घटनाय घट रही है उसके kontext में देखने पर चीजे आसानी से समझ में आती है मैं बार बार कहता हूँ मैं बिहार से हूँ और जो है जब हम लोग महारा जाते थे तो हमारे साथ भी जो है कई बार इसी घटनाएं घटी गुजरात में कई बार जो है इसी घटनाएं घटी ऐसी घटनाएं क्यों घटती है ऐसी घटनाएं तब घटती है जब बिहार में रोजगार नहीं है और हमको मजबूरी में बाहर जाना पड़ता है वह ऐसे ही कि बाहर का लोग आकर के रोजगार ले लिया है, बाहर का लोग आकर के इन्वस्टी में होस्टल को कबजा कर लिया है, इन्वस्टी को कबजा कर लिया है, तो इस तरह से जो है आइडिन्टिटी के आधार पे पोलराइजेशन होता है, धुर्वी करण होता है, और नफरत फैल नहीं, बस मैंने समझने के लिए उधारन दिया है, और इस्तिती अलग है, बस हमने समझने के लिए धारन दिया है, फिलाल तो हम रूस की बात कर रहे हैं, इड्राइंГ को लेकर जो के आपने काहा तो आपकी एग्जसेक्ट मार्च सरकार से तो हम यही मांग कर रहे हैं कि आप यही रोजगार की विवस्ता किजिए भारतिये नोजबानों को किसी भी परिस्थिती में वार जोन में जा करके काम करना पड़े जहां मिसाइल चल रही है गोलियां चल रही है लोग मारे जा रहे हैं चाहें इस तरफ से मारे जाएं या उस तरफ से मारे जाएं हम यह नहीं कह रहे हैं लेकिन उसमें हमारे लोग जा करके क्यों अपनी जान कमाएं उनको यहीं रोजगार दिलाएं और बस उनको वादा ता कोई किसी को अच्छा लगता है कि गोलियां चल रही हो और वहाँ पे जो है हम garden साफ कर रहे हैं या सरक साफ कर रहे हैं यह अच्छा तो लगता नहीं है तो हम सरकार से यह मांग कर रहे हैं कि देश के नौजवानों के भविस्थ के साथ खेलना बंद कीजिए और दन्याय का हख मिलने तक